हेलो बच्चों। तो बच्चों, हमारी आज की गतिविधि है ek ke sath ek milao। तो हमें पता है ना कि कुछ चीज़ों के जोड़े होते हैं जो एक दूसरे के बिना काम नहीं करते, है ना? एक के बिना दूसरा बिल्कुल क्या है, बेकार है, उसका यूज़ नहीं है, है ना? या फिर हम उसे अच्छे से यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं वो क्या है। ये है थाली गिलास, है ना? तो अगर हम थाली में खाना खाएँगे तो पानी भी तो पिएंगे। पानी किसमें पिएंगे? ग्लास में। तो क्या थाली ग्लास के बिना काम करेगी? नहीं करेगी। फिर ये देखिए क्या है, कटोरी चम्मच, है ना? तो अगर हमें रसगुल्ला खाना है तो हम रसगुल्ला कटोरी में रखेंगे, मगर किससे तोड़ के खाएंगे? चम्मच से। तो क्या कटोरी और चम्मच एक दूसरे के बिना अच्छे से काम करेंगी? क्या हम रसगुल्ला बिना सिर्फ चम्मच से खा लेंगे बिना कटोरी के, या फिर कटोरी में खा लेंगे? अगर हाथ से उठा के खाते हो तो बैड हैबिट होती है, सब गिरता है ना इधर उधर, तो स्पून से खाना चाहिए हमें, है ना? चम्मच को क्या कहते हैं? स्पून। तो हमें स्पून से ही खाना चाहिए। उससे क्या होता है, पूरा खाना मुंह में जाता है, इधर उधर गिरता नहीं है। फिर आ, कुछ बच्चे टिफिन में भी तो कुछ स्पेशल अगर बनता है घर में तो अपने लिए लेकर आते हैं ना स्कूल। और पानी किस में लाते हैं? बॉटल में। तो अगर हम खाना खाएंगे तो हमें प्यास भी लगेगी, तो टिफिन के साथ में वाटर बॉटल भी होना बहुत ज़रूरी है। हाँ, फिर ये देखिए क्या रखा हुआ है, चौक और डस्टर। तो ये बताइए, क्या चौक डस्टर के बिना काम करेगी, या डस्टर का काम ही है कुछ चौक के बिना? जब हम चौक से लिखेंगे ही नहीं तो रब क्या करेंगे, है ना? तो चौक से लिखते हैं और डस्टर से ब्लैक बोर्ड रब करते हैं, साफ करते हैं। ओके, अब ये देखिए मोबाइल चार्जर। अब ये मुझे बताओ, मोबाइल है हमारा, हम लोग उसमें बहुत सारे काम करते हैं ना, बात करते हैं, वीडियोस देखते हैं, पढ़ाई करते हैं, स्कूल्स ऑफिस का काम भी करते हैं लोग, है ना? लेकिन क्या चार्जर के बगैर फ़ोन कुछ भी कर सकते हैं हम? काम आ सकता है? हाँ, नहीं ना। अगर हम फ़ोन को चार्ज नहीं करेंगे तो क्या हमारा फ़ोन वर्क करेगा? वो तो बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगी। तो चार्जर के बिना फ़ोन बिल्कुल बेकार है। ठीक है, ये क्या है? ताला और चाबी। तो अब मुझे बताओ, ताला हमारा कैसे लगेगा? बिना चाबी के लग जाएगा?
लग जाएगा? नहीं ना? अब अगर हमें अपने घर में सेफ्टी करनी है, चोर से बचाना है अपना घर तो ताले को चाबी लगा करके बंद करना पड़ेगा ना? तभी तो ताला बंद होगा। तो ये जोड़े सबको समझ, ऐसे और भी बहुत से जोड़े बनते हैं, है ना? तो कल बच्चे जो है अच्छा आप लोग कोई और जोड़ा बता सकते हैं मुझे? बता सकते हैं? ये क्या है? मेज है? अगर हमें इस इस पे कुछ रख करके लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे?
बैठ के।
बैठेंगे ना तो किस पे बैठेंगे? कुर्सी पे बैठेंगे तो कुर्सी और मेज। तो ये भी तो एक जोड़ा हुआ। कितने बच्चों को समझ में आया? हाँ?
इसी से खाना
हाँ अगर हमें बैठ के खाना खाना है तो भी हमें कुर्सी की ज़रूरत पड़ेगी, है ना? तो कुर्सी और मेज भी एक दूसरे के साथी हैं, जोड़े हैं। क्लियर?
तीन जोड़े।